Hello everyone, good evening. 26 जनवरी है तो इसलिए सभी लोगों को एक बार फिर से गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। इस वीडियो में कुछ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ों को मैं शेयर करने वाला हूँ। आपको पता है कि यहाँ से 11 फरवरी के लिए आपके पास बेसिकली 15 दिन बचे हुए हैं पढ़ने के लिए RO ARO 2023 के Prelims के लिए, जो कि 11 फरवरी को प्रस्तावित है। उसके लिए आप लगातार पढ़ाई कर रहे हो। बहुत से मैसेजेस मेरे पास इस समय आ रहे हैं, मेल का काफ़ी लोगों का मेल आ रहा है, पर्सनल मैसेजेस भी काफ़ी आ रहे हैं, और उसमें एक ही चीज़ है कि इस टाइम पर स्ट्रेस बहुत क्रिएट हो रहा है। पढ़ तो बहुत रखा है पहले से, काफ़ी लोगों ने इधर हाल में 2 महीने में पढ़ाई शुरू की है, काफ़ी लोग बहुत पहले से पढ़ रहे हैं, बट एग्जाम की जो 15-20 दिन पहले, 25 दिन पहले वाला जो एक प्रेशर होता है, जो एक स्ट्रेस क्रिएट होता है, जो एक एंग्जाइटी होती है, जो एक घबराहट होती है, वो इस समय कैंडिडेट्स पर हावी है। लगातार चीज़ें आ रही हैं कि पढ़ा बहुत है बट नंबर कभी बन रहे हैं, कभी नहीं बन रहे हैं, कभी 70-80 नंबर आ रहे हैं, कभी 90 से 95 के बीच में आ रहे हैं, लेकिन एग्जाम में अभी तक जब भी एग्जाम दिया है तो लास्ट टाइम कुछ ना कुछ गड़बड़ होता रहा है और एक्चुअल में जो मेहनत है वो पेपर पर नहीं आ पाई है। तो क्या किया जाए और किस सब्जेक्ट पर कितना ध्यान दें, क्या क्या ऐसी चीज़ें कर लें, कुछ 4-5 चीज़ें क्या मेन होनी चाहिए कि एटलीस्ट आपका जीएस और हिंदी में मिला करके जो एक कट ऑफ है वो क्लियर हो जाए। ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को मैं शेयर करने वाला हूँ। सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि जो भी आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है, चाहे वो RO ARO के Prelims मेंस का हो या फिर यूपीपीसीएस का हो, यूपीपीसीएस के बेसिकली 4-5 साल के 6 साल के पेपर आपको देखकर जाना चाहिए। वो 2019 से ले सकते हैं आप और 2023 तक के, इतना आपको कम से कम देखना चाहिए। RO ARO की बात करें तो जो लास्ट में एग्जाम हुए हैं, जैसे 2021 का प्री मेंस, उसके पहले 2020 में जो हुआ था री एग्जाम 2016 वाला, उसका प्री मेंस, और उसके पहले 2017 वाला, ये 6 पेपर तो कंपलसरी है, मतलब ये आपको बाई हार्ट याद होने चाहिए। इसके पहले के भी आपको थोड़ा थोड़ा देखना चाहिए। उससे क्या होता है, कई सारे जो क्वेश्चन हैं वो डायरेक्टली इनडायरेक्टली रिपीट होते हैं, तो वो डायरेक्ट आपके सही हो जाएंगे, आपको इधर उधर से कहीं परेशान होने की जरूरत नहीं होगी। जब आप पेपर दोगे तो जैसे ही आप पेपर खोलोगे, उसको स्कैन करोगे, फ्लिप करोगे उसके पेजेस, तो आपको डायरेक्ट जब चीज़ें मिलेंगी ना पढ़ी हुई, तो आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट होता है। तो जो अभी आपको घबराहट एग्जाम के पहले हो रही है ना, वो आपकी धीरे धीरे एग्जाम के समय निकलेगी। लेकिन अगर आपने उन बेसिक चीज़ों को नहीं कर रखा है तो कहीं ना कहीं आप बाद में रिग्रेट करोगे। इसलिए यहाँ से अब जैसे 27 जनवरी, आज आप चाहो तो ब्रेक भी ले सकते हो थोड़ा बहुत, या जो रिवाइज वाइज आपको करना है कर लो, बाकी तो दिन आज का निकल ही गया ऑलमोस्ट। कल 27 जनवरी से ये चीज़ आपको ध्यान रखना है कि आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को ढंग से देखना है। एक बार पूरा कायदे से देख जाइए, मतलब उसको स्कैन कर लीजिए, इसमें बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगना चाहिए। लेकिन पीवाईक्यू को तैयार करने से उसको देखिए, पढ़ा आपने कई बार है, मैंने खुद कम से कम 6 से 7 बार पीवाईक्यू कराया हुआ है, तो जितने भी लोग पहले से मेरे साथ जुड़े हुए हैं उनके तो टिप पर है, एकदम रटा हुआ है उनको पीवाईक्यू के जितने भी क्वेश्चंस हैं या जो जो मेन मेन चीज़ें हैं सब उनको आती हैं, उनको बस स्कैन कर लेना है उसको। उससे क्या होगा ना कि आप जब टेस्ट पेपर वगैरह देते हो तो आप उसमें देखते हो कोई कोई बहुत हार्ड टेस्ट पेपर बना रहा है। ये भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं, उन्होंने इतनी जगह के इतने सारे टेस्ट लगा रखे हैं जिसका कोई मतलब नहीं है। अब वो उसकी क्वालिटी भी नहीं थी। देखो टेस्ट पेपर अगर अच्छा होता है, देखो टेस्ट पेपर का क्या है, आपकी गलतियां जो होती हैं वो कम होना शुरू हो जाएं, आप कम से कम गलतियां एग्जाम में करो, ये एक मेन मोटो होता है टेस्ट पेपर लगाने का। कुछ कुछ चीज़ें जो आपने पढ़ रखी है उसको आप बेटर वे में रिटेन कर पाते हो, रिवाइज कर पाते हो थ्रू टेस्ट सीरीज। क्यों? क्योंकि वो क्वेश्चन आया, आपने उसमें अपना दिमाग लगाया, आपने वो क्वेश्चन गलत किया, देन आपने जब टेस्ट पेपर को एनालाइज किया तो you will see कि आपने ये ये चीज़ गलत की थी, तो आपने उसको वहां से लर्न किया, तो उससे आपकी मेमोरी में परमानेंट वो चीज़ सेव हो जाती है, सेव हो जाती है कि हाँ ठीक है, अब ये चीज़ गलत नहीं करनी है। तो रिवीजन भी होता है, कुछ कुछ चीज़ें आपको नई भी मिलती हैं, ये भी एक रीज़न होता है। बट अगर आप कोई ऐसी टेस्ट सीरीज लगा रहे हो जिसमें कोई एग्जाम का पैटर्न फॉलो नहीं किया गया, कोई उसमें टू द पॉइंट चीज़ें नहीं है, कुछ भी अपने मन से क्वेश्चंस बना दिए जस्ट बिकॉज कि उनको बनाने हैं उतने क्वेश्चंस। अब आप उनको सॉल्व कर रहे हो तो आपके 40-50 नंबर तो आएंगे ही आएंगे। तो अननेसेसरली किसी का भी टेस्ट उठा करके नहीं लगा लेना है। प्रैक्टिस के लिए अगर आप लगा रहे हो ठीक है, तो वो अलग चीज़ है, लेकिन जब आप अपनी प्रिपरेशन को जज कर रहे हो तो कम से कम ये तो देखो कि आप कौन सा टेस्ट पेपर लगा रहे थे। इसीलिए मैंने आपको एक या दो से ज़्यादा रिकमेंड ही नहीं किया, मैंने कहा ही नहीं आपसे कि आप लगाओ। अब वो तो आपके ऊपर है, आपका मन है कि आप कौन सा लगा रहे हो, तो आपको ये चीज़ खुद जज करनी पड़ेगी। तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है जिनके भी चालीस पचास नंबर आ रहे हैं, पचपन नंबर आ रहे हैं टेस्ट पेपर में, और बाकी टेस्ट पेपर में उनके नंबर अच्छे आ रहे हैं अस्सी पचासी नब्बे, या जब वो पीवाईक्यू जब देखते हैं तो उसमें उनको सारी चीज़ें पढ़ी हुई लगती हैं, उन्होंने तैयारी भी अच्छे से कर रखी है, लेकिन कुछ कुछ टेस्ट पेपर में पर्टिकुलरली कुछ कुछ टेस्ट पेपर में उनके अगर नंबर नहीं आ रहे हैं तो उनको परेशान होने की जरूरत नहीं है, उनको देखना पड़ेगा कि वो एक्चुअल में टेस्ट पेपर लगा कौन से रहे। बाकी आपको कमेंट्स में यहाँ पर बहुत सारे लोग अपना एक्सपीरियंस शेयर करेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि कौन से ऐसे टेस्ट पेपर हैं जो अननेसेसरली इतना हार्ड बनाए जाते हैं कि आपको ये लगे कि अरे यही क्वेश्चन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आयोग यही पूछेगा, और फिर आप उनकी टेस्ट सीरीज बाय करो। तो ये सब चीज़ें आपको गेम देखना पड़ेगा, ये आपको बार बार कोई नहीं समझाएगा, मैंने आपको ऑलरेडी सब चीज़ें बहुत पहले से बेसिक्स में समझाया हुआ है। तो जो पीवाईक्यू जब आप अच्छे से रिवाइज कर लोगे उससे क्या होगा ना, आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट रहेगा। क्यों? क्योंकि जैसे आपने हिस्ट्री पढ़ा, ज्योग्राफी पढ़ा, पॉलिटी पढ़ा, इन्वायरमेंट पढ़ा, तो जब आप सब्जेक्ट्स रिवाइज कर रहे होगे ना, पढ़ रहे होगे, तो आपको लगेगा अरे यही तो आता है पीवाईक्यू में, फंडामेंटल ड्यूटीज तो पूछा जाता है, एनवायरनमेंट और टाइगर रिजर्व हो गए, नेशनल पार्क हो गए, यही सारी चीज़ें तो आती हैं। जो प्रोटोकॉल होती हैं, ओजोन वाली है या फिर बायोसेफ्टी प्रोटोकॉल है, यही सारी चीज़ें तो पूछी जाती हैं, पॉल्यूशन ही तो पूछा जाता है, ओजोन डिप्लीशन और जो कार्बन डाइऑक्साइड गैसेज हैं या जो इकोसिस्टम का कॉन्सेप्ट है, यही सब तो एनवायरनमेंट में अभी तक पूछा गया है, इन्हीं सबसे तो आएगा। तो जब ये सब चीज़ें आप पीवाईक्यू में देखते हो तो आपका कॉन्फिडेंस बना रहता है। अब आप अगर पीवाईक्यू को देखोगे ही नहीं, आप उसको रिवाइज नहीं करोगे, आप सोचोगे मैंने तो उसको छः बार पढ़ लिया है, अब मैं उसको क्यों करूँ, मुझे तो आंसर्स याद है, ऐसा नहीं होता। देखते रहना होता है, एग्जाम के दो तीन दिन पहले तक बस देखना होता है, लाइक पेज फ्लिप करने होते हैं, बस देखना होता है हाँ ठीक है ठीक है ठीक है, मैंने ये किया हुआ है, ये वो किया है। कोई चीज़ अगर आपको लग रही है कि नहीं थोड़ा सा अगर वो डाइसी है, वहाँ पर आपको याद नहीं आ रहा है, तो आपने उसके बारे में एक दो लाइन चार लाइन जो भी है हल्का सा पढ़ लिया कि कोई फैक्ट आपसे मिस तो नहीं हुआ है, इतना होता है। तो ये पीवाईक्यू काम आपको करना है, ये आपको बहुत रिटर्न देगा और जब आप एग्जाम दोगे तो आपको इसकी वैल्यू पता लगेगी। दूसरी चीज़ ये है कि करंट अफेयर्स, अब जो आपके पंद्रह दिन बचे हुए हैं, करंट अफेयर्स को रट लीजिए, एकदम रटना है और कुछ नहीं करना है, दिमाग नहीं लगाना है उसमें। बहुत सारे लोग हैं पीएचडी कर रहे हैं करंट अफेयर्स के ऊपर, RO ARO में यूपी पीसीएस के अंदर, यानी कि जो यू यूपीपीएससी है, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग, ये इन डेप्थ नहीं पूछता है बहुत ज़्यादा, पूछेगा भी तो दो तीन क्वेश्चन। अभी बहुत से लोग सोचेंगे कि अरे इन डेप्थ पूछता है, ऑन डेप्थ कितना, इन डेप्थ कितना पूछता है, हार्डली दो तीन क्वेश्चन, इससे ज़्यादा इन डेप्थ नहीं पूछा जाता है कभी भी। टू द फैक्ट फैक्ट पूछे जाते हैं, टू द पॉइंट, एकदम वन लाइनर टाइप के, तो वो आपको पता होने चाहिए। और उसमें डेट्स भी पूछ ली जाती हैं, कभी कभी एकदम से थीम पूछ ली जाएगी, इंपॉर्टेंट डे पूछ लिया जाएगा कि कब कौन सा किस दिन कॉमेमोरेट किया जाता है, तो ये सब आपको एग्जैक्ट याद होना चाहिए। आप ऑलरेडी करंट अफेयर्स पढ़ रहे हो, ऐसा नहीं है कि आपने अभी तक पढ़ा नहीं है। अब जो पंद्रह दिन बचे हुए हैं इसमें तो आपको डेली पढ़ना है, मतलब जितना ज़्यादा पढ़ सको उतना आपके लिए बढ़िया है। करंट अफेयर्स को रट लेना है आपको, जितना जिन लोगों ने वरदान ज्वाइन कर रखा है उसको एकदम रट लीजिए। मैं वीडियोस भी करवा रहा हूँ, वीडियोस के थ्रू रिवीजन करवा रहा हूँ, जिनके पास पीडीएफ वगैरह है, जिनके पास नोट्स हैं, प्रॉपर नोट्स से पढ़िए।
आपको अभी तक उसको तैयार कर लेना चाहिए था। मैं बार बार आपको इसीलिए याद दिलाता हूँ, इसीलिए मैं आपको पुश करवाता हूँ, कहता हूँ कि आप लोग स्ट्रेच करो सो that आपकी ये सब चीज़ें पहले से तैयार हों, तो बाद में आपके लिए ये हेडेक ना बने। आप कुछ और चीज़ें देख सकते हो जहाँ पर आपको लगे कि हाँ मेरा ये वीक पॉइंट है। तो करंट अफेयर्स पर पूरा ध्यान दीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है, इसमें आपको इसको आपको हल्के में नहीं लेना है। पीवाईक्यू आपने देख ही लिया है। इसके बाद बात आती है घटनाचक्र सब्जेक्ट वाइज। आपने घटनाचक्र कम से कम नहीं तो पाँच छः बार पढ़ी हुई है। अगर आप पिछले छः महीनों से जुड़े हुए हो ना, तो मैंने खुद पाँच बार करवाई हुई है। दो बार तो मैंने केवल बैच में कराई है, उसके अलावा मैंने इतनी बार इधर उधर से रिवाइज करवाया हुआ है। दो दो तीन तीन चार चार दिन में गैप दे देता था कि आप लोग बैठ के रिवाइज करिए। तो घटना चक्र जो भी पहले से मुझसे जुड़ा हुआ है उसकी रटी हुई है, इसमें कोई डाउट नहीं है। बहुत सारे कैंडिडेट्स के मेरे पास मैसेज है, मैं दिखा सकता हूँ आपको कि सैकड़ों लोगों ने घटना चक्र को चार चार पाँच पाँच छः छः बार पढ़ रखा है और उनको एक एक चीज़ तैयार है उससे। तो घटना चक्र को आपको रिवाइज करने में आप एक दिन से ज़्यादा नहीं लगेगा। लाइक जैसे हिस्ट्री है, आप हार्डली मॉडर्न हिस्ट्री को एक दिन में रिवाइज कर सकते हो, एक दिन में एंशिएंट मिडिवल को कर सकते हो, दो दिन में आपकी पूरी हिस्ट्री रिवाइज हो गई। इसी तरीके से तरीके से ज्योग्राफी में आप एक दिन में इंडियन ज्योग्राफी को कर सकते हो, एक दिन में वर्ल्ड ज्योग्राफी को कर सकते हो। जो इन्वायरमेंट है, सेंसस है, इनको आप एक दिन में पूरा निपटा सकते हो। इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि आपको दो दो चार चार दिन लगेंगे, कुछ नहीं। एक दिन पूरा आपको पॉलिटी में लगेगा। एनवायरमेंट और सेंसस को एक दिन में निपटा सकते हो, लेकिन जो पॉलिटी है वो पूरा एक दिन लेगी। इसके अलावा जैसे साइंस है, तो साइंस में बायोलॉजी का सेक्शन आप एक दिन में अच्छे से करो और केमिस्ट्री की कुछ कुछ चीज़ें कर लो। फिजिक्स को अगले दिन आप किसी सब्जेक्ट के साथ में कर सकते हो, जैसे आपने रीजनिंग प्रैक्टिस की या आपने इकोनॉमी प्रैक्टिस की है, इकोनॉमी वगैरह पढ़ रहे हो तो उसके साथ में आपने कुछ कुछ चीज़ें लगा ली। इस तरह से आपको करना पड़ेगा, यही तरीका है। अगर आप एक एक दो दो दिन से ज़्यादा किसी सब्जेक्ट को दोगे तो कोई मतलब नहीं है। और आप छः महीने से वही तो पढ़ते आ रहे हो ना, मतलब घटना चक्र को आपने पाँच छः बार सात बार पढ़ रखा है, हैं लोग जिन्होंने कर रखा है, आपने भी किया है, आप भी जानते हो, तो आपको उस पर भरोसा दिखाना पड़ेगा और एक दिन में हो जाएगा। It's just कि अपने माइंड को यहाँ से पुश करो, पुश करोगे तो होगा। जितना ज़्यादा अपने सामने से चीज़ें गुजारोगे ना, आंखों के सामने से इतनी चीज़ें रहेंगी तो वो आपके पंद्रह दिन में आपके दिमाग में रहेंगी, आप तुरंत पहचान जाओगे। देखो हर चीज़ टिप पर नहीं याद रहेगी आपको, ये बात आप समझो। जब आप इतना ज़्यादा पढ़ते हो तो हर चीज़ आपको एकदम क्रिस्टल क्लियर याद नहीं होगी, लेकिन क्रिस्टल क्लियर याद रखनी भी तो नहीं है ना। कोई हाई स्कूल इंटर का एग्जाम नहीं है, ये चीज़ आप समझ के चलो। कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं होगा जिसको वहाँ पर 140 में से 140 क्वेश्चन जीएस के आते होंगे या हिंदी के आते होंगे, ना ही जरूरत है, कोई जरूरत नहीं है लाने की। आप हिंदी में चौवन पचपन नंबर लिया बहुत है। अगर नहीं बन रहा है, सपोज आप इंग्लिश मीडियम के कैंडिडेट हो एंड आपका अगर हिंदी में थोड़ा सा हाथ तंग है तो तिरपन चौवन नंबर ले आओ, बावन ले आओ। मैं तो कह रहा हूँ पचास या बावन नंबर भी अगर आप ले आओगे ना तो वो ठीक है। उधर हिंदी में ट्राई, उधर जीएस में ट्राई करो कि आपके किसी भी तरह नब्बे नंबर आ जाए, पचानवे नंबर आ जाए या पचासी नंबर आ जाए। पचासी कम में तो बात बनेगी नहीं, वरना फिर आप इधर उधर कट ऑफ देखोगे, परेशान रहोगे। इसलिए ध्यान रखो, ये बहुत क्रूशियल पॉइंट है। तो इसमें आपको बिल्कुल भी हल्के में नहीं लेना है। घटना चक्र को अच्छे से रिवाइज करिए, जल्दी जल्दी रिवाइज करिए। मैंने आपको इसीलिए आज से दो, दो, दो महीने पहले पॉइंटर के बारे में बता दिया था। जीएस की पॉइंटर आती है, वन लाइनर फैक्ट की फॉर्म में होता है। This is a very high right time, high time है इस टाइम पर। ये जो पंद्रह दिन बचे हुए हैं ना, अगर किसी के पास आपके पास पॉइंटर अगर है उसको एकदम रट लो आप, वो एकदम टिप पर होनी चाहिए आपके, मतलब उतना तो बेसिक नॉलेज है, उतना तो आपसे डिमांड की जाती है कि अगर आप आर ओ आर ओ का या यूपी पीसीएस का Prelims का पेपर देने जा रहे हो, अटेम्प्ट कर रहे हो और निकालना है, अगर आपको कट ऑफ क्लियर करनी है तो कम से कम उतना आपका तैयार हो। ये बेसिक एकदम चीज़ होती है। इसके अलावा हिंदी की अगर बात की जाए तो आप हिंदी को एकदम फाइनली स्कैन कर लो। हिंदी में छः टॉपिक थे, आपको पता था हर चीज़ के बारे में, हर जो भी एक जहाँ पे क्या इंपॉर्टेंस है उसकी, किस तरह से आपको तैयार करना है, जो भी चीज़ें थी सब आपको बताया जा चुका है। तीन टॉपिक तो उसमें ऐसे हैं जो बिल्कुल ईजी हैं, तो उसमें से एक क्वेश्चन भी किसी का गलत होना नहीं चाहिए। जैसे विलोम हो गया, वाक्यांश के लिए एक शब्द हो गया, ये बहुत ही ईजी माने जाते हैं। विशेषण विशेष हो गया, तत्सम हो गया, इनमें थोड़ा सा हाथ लोगों का तंग होता है, पर्यायवाची में थोड़ा सा लोगों को दिक्कत होती है, लेकिन बाकी वाक्यवर्तनी शुद्धि हो गया, वाक्यांश के लिए एक शब्द हो गया और विलोम हो गया, ये रटने वाली चीज़ें हो जाती हैं, इनमें काफ़ी ईजी रहता है। विलोम तो एकदम रटने वाला है, अगर आपने चार पांच बार केवल और केवल पढ़ भी रखा है ना तो आप ईजिली उसको कर ले जाते हो। हिंदी में आपको ध्यान रखना है कि अब आप स्कैन करके रख लीजिए, लाइक ये जो आपके पास पंद्रह दिन बचे हैं इसमें ऐसा होना चाहिए कि आपने सपोज अगर कल और परसों दो दिन में हिंदी को तैयार किया, एक दिन में तीन टॉपिक रिवाइज किए, दूसरे दिन तीसरे तीन टॉपिक फिर तैयार किए, दो दिन में आपके छह टॉपिक तैयार हो गए। दो दिन के बाद अगर आपको पेपर दे दिया जाए और आप कहा जाए आपसे कि आप हिंदी का टेस्ट दीजिए, तो आपको इतना कैपेसिबल होना चाहिए, इतनी कैपेसिटी आपके अंदर होनी चाहिए कि आप फिफ्टी फाइव नंबर स्कोर कर सकें। इससे ज़्यादा का एम मत करिए, आ जाएंगे अच्छी बात है, आपने पढ़ाई तो की है ना, ऐसा तो है नहीं कि अगर क्वेश्चन आ रहे होंगे तो आप अटेम्प्ट नहीं करेंगे उनको या आप छोड़ देंगे, नहीं नहीं मैं तो पचपन ही सोच के आया हूँ, नहीं ऐसा तो नहीं होगा। लेकिन अनड्यू प्रेशर अपने ऊपर मत डालिए कि आपको अट्ठावन ही करने हैं, उनसठ ही करने हैं, किसी के साठ में साठ आए तो, तो मुझे भी साठ में साठ लाने, ये सब नहीं। हर इंसान, हर इंडिविजुअल डिफरेंट है। आप अपना देखिए कि आप कितना बेस्ट कर सकते हैं अपनी नॉलेज के हिसाब से, आप, आपका जो स्किल है उसके हिसाब से। तो हिंदी में लेकिन अब आप कर दीजिए, हिंदी को अगर आप बात के समय के लिए रखेंगे तो कहीं ना कहीं आपका जीएस डूबेगा, ये आपको समझना पड़ेगा। आपके पास अभी भी वक्त है, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस, पाँच दिन है। इन पाँच दिन में हिंदी में अगर आपकी कोई कमी है तो आप उसको कर लीजिए। बहुत जल्द पर्यायवाची के वीडियो में लेकर आने वाला हूँ, पर्यायवाची में रिवाइज करवा दूंगा। पर्यायवाची शब्दों में काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम है, काफ़ी लोगों की आई भी थी, रिक्वेस्ट आई थी, मैसेज आए हुए थे, उन्होंने शेयर किया हुआ था कि हाँ पर्यायवाची में काफ़ी हेल्पफुल रहेगा उनके लिए अगर वीडियोस लाए जाए तो पर्यायवाची का मैं वीडियो बना दूंगा, उनसे आप देखोगे तो आपका अच्छा रिविजन हो जाएगा, वो देख लेना। अब उसमें फिर ऐसा मत करना कि आप उसमें देख नहीं रहे हो, पढ़ा आपने है, नहीं भी पढ़ा है तो उससे पढ़ लेना, आपको हेल्प मिलेगी। इसके बाद आपको ध्यान रखना है कि सोर्स कम से कम रखने हैं, रिवीजन ज़्यादा से ज़्यादा रखना है। यहाँ पर आपको इस टाइम पर बहुत सारी चीज़ें दिखेंगी, ये भी दिखेगा, वो भी दिखेगा, सब चीज़ फ्री में दिख जाएगी। होता क्या है कि लास्ट मोमेंट पर हर इंसान हर चीज़ फ्री में दे देता है कि, क्योंकि अब तो पता है ना कि बहुत ज़्यादा यूज़ है नहीं उस चीज़ का, तो आपको ध्यान रखना है, आपको उस चीज़ से भटकना नहीं है। ध्यान रखना ये चीज़, जो चीज़ छः महीने से, एक साल से, दो साल से या तीन महीने से करते चले आ रहे हो, अगर वो चीज़ छोड़ करके वो चीज़ पकड़ोगे जो अभी चार दिन से आपके पास आई है, तो क्या गारंटी है या क्या आपको लगता है उससे कि वो चार दिन में आपको वहाँ पहुँचा देगी जो आप चीज़ लेकर के तीन महीने छः महीने में नहीं पहुँचे। इस चीज़ पर एक बार क्वेश्चन जरूर करना खुद को। इसलिए अपने हिसाब से जज करो उस चीज़ को कि क्या आप उतना कर पाओगे। पंद्रह दिन आपके लिए बहुत क्रूशियल है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए सोर्स अलग कर लो। आज छब्बीस तारीख है, शाम को मैं तो कह रहा हूँ कुछ मत पढ़ो आज, एकदम ब्रेक लो, रेस्ट लो और फिल्टर कर लो। सबसे पहले अलग रख कर दो। सपोज चार किताबें हैं, चार आपके पास घटना चक्र है या पॉइंटर है या आपके पास पी वाई क्यू है, सबको अलग कर लो। हिंदी की एक किताब अलग कर लो और बस उनको आपको पंद्रह दिन तक रखना है। उसके अलावा कोई कितना भी दे दे, कोई कहीं से भी आपको टेस्ट दे दे, कुछ भी दे दे, फ्री में दे दे, आपको कहीं किसी TELEGRAM CHANNEL पर मिल जाए, फेसबुक पर मिल जाए, यूट्यूब पर कहीं कुछ भी हो, आपको भटकना नहीं है। आपको सिर्फ वो फॉलो करना है जो आपने डिसाइड किया था कि आप ये कर, करोगे आखिरी के पंद्रह दिनों में। तो इसको आपको अपने हिसाब से शफल कर लेना है। जितने भी फुल टाइम प्रिपरेशन वाले कैंडिडेट हैं उनको ध्यान रखना है कि अब उनको यहाँ से आठ घंटे प्लस पढ़ना है।
आठ एट प्लस आवर्स उनको देना पड़ेगा यहाँ से। अगर आप पूरे टाइम में मतलब आपको कुछ और नहीं कहीं जाना है, कुछ नहीं जाना है, तो अंडरग्राउंड हो जाओ, आठ दस घंटे ग्यारह घंटे अपना आराम से पढ़ो। कभी कभी चार घंटे पाँच घंटे भी रहेंगे, लेकिन कभी कभी दस घंटे भी रहेंगे, तो ये आपको मैनेज करना है। बाकी कोई कोई आपसे बोलेगा कि पंद्रह घंटे सोलह घंटे पढ़ो, पागल मत बनो, बेवकूफ़ों वाली चीज़ें मत करना, एग्जाम डूब जाएगा, बाद में रिग्रेट करोगे। पंद्रह सोलह घंटे एक दिन दो दिन पढ़ा जाता है, पंद्रह दिन बीस दिन पंद्रह अगर घंटे पढ़ोगे ना तो पेपर के दिन सिर्फ नींद आ रही होगी, और अगर साठ नंबर सत्तर नंबर भी लायक आप हो गए लाने लायक तो आपके उसके भी बीस नंबर कम हो जाएंगे। इसलिए ये सब हरकतें थोड़ा दिमाग से भी चलो। बता दिया जाता है, कोई बोल देता है, किसी ने मैसेज में आपको ये सब पट्टी पढ़ा दी कि पंद्रह घंटे सोलह घंटे पढ़ो, चौदह घंटे डेली पढ़ो, नहीं हो सकता, नहीं हो सकता। या तो आप इतने कैपेबल रहे हो, इतना आपके अंदर पोटेंशियल रहा है कि पिछले दो महीने में आप बार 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 हफ्ते में तीन चार दिन चौदह घंटे पढ़ते थे, तब तो it make sense, this make sense कि हाँ ठीक है, ये बंदे के या इस इंसान के अंदर ताकत है उतनी, ये चौदह घंटे पढ़ लेगा। आप अगर चार घंटे बैठ के नहीं पढ़ पा रहे हो और आपको अगर चौदह घंटे बैठा दिया जाएगा ना, आपका दिमाग खराब हो जाएगा, आपका सर दर्द करने लगेगा। और जितना आपको पता है ना, जितना आपको आता है, वो भी आप कंफ्यूजन के चक्कर में गलत कराओगे एग्जाम में। इसलिए अपने हिसाब से पढ़ो, ऐसा नहीं करना है। लाइक छः घंटे पढ़ रहे हो तो आठ घंटे पढ़ो, आठ घंटे पढ़ रहे हो दस ग्यारह घंटे बहुत है। नींद लेना भी इक्वली इंपॉर्टेंट है, हेल्दी डाइट लेना भी इक्वली इंपॉर्टेंट है। ठंड हो रही है, अभी मौसम चेंज होगा फेब के पहले वीक में, तो उस टाइम पर तबीयत खराब नहीं होने देनी है। प्रॉपर हर चीज़ का ध्यान रखना है। स्मार्ट इंसान वो नहीं है जिसने एकदम से कुछ कर लिया, स्मार्ट इंसान वो है जिसने वो कर तो लिया ही लिया, उसके बाद में उसको संभाल ले रहा है। आपने पढ़ाई की है लगातार तीन महीने छः महीने से एक साल से आप पढ़ाई कर रहे हो, इस टाइम पर कोई भी ऐसी अनवांटेड चीज़, कोई भी ऐसी दुर्घटना आपके साथ ना हो जाए जो आपका एग्जाम खराब कर दे, इस चीज़ का भी ध्यान रखना आ-, आपको है। ये होती है स्मार्टनेस, तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा जितने भी वर्किंग कैंडिडेट्स हैं, लाइक जो कहीं पर बिजी हैं, लाइक उनके पास इतना समय नहीं है, वो जॉब में भी है, वो कम से कम यहाँ से चार से पाँच घंटे तो हर हालत में निकालें। मतलब इतना अगर आप नहीं करोगे, पाँच घंटे अगर आप नहीं निकालोगे जो जॉब में रहते हुए भी, आपका नहीं निकलेगा। क्योंकि देखो पंद्रह दिन कहने को पंद्रह दिन है, इतने में क्या ही हो जाएगा, लेकिन ये जो पंद्रह दिन है, ये, ये चीज़ बहुत, अ, मैटर करती है इस चीज़ में कि आपने जो अभी तक पढ़ रखा है उसको आप कितना सिंथेसाइज करते हो, कितना कंसोलिडेट करते हो। लाइक आप तीन महीने चार महीने छः महीने से पढ़ रहे थे, ठीक है, आप बात के एक महीने में बिल्कुल आउट ऑफ ट्रैक हो गए, लाइक आप बिल्कुल डिस्ट्रैक्ट हो, आप पढ़ ही नहीं रहे हो, आप इधर इधर बेसिक बेसिक चीज़ों पर ध्यान नहीं दे रहे हो। आपने पढ़ा सब कुछ है, आपने रिपोर्ट्स भी पढ़ी है, इंडेक्स भी पढ़ी है, आपने आर्टिकल्स भी पढ़ रखे हैं, आपने हिस्ट्री में जो मेन मेन बैटल है, ट्रीटी है, उनको पढ़ रखा है, लेकिन आप रिवाइज ही नहीं कर रहे हो। आप सोच रहे हो अरे मैंने एक बार पढ़ा था ठीक है, बट अब मुझे आजकल टाइम नहीं मिल रहा है, टाइम नहीं मिल रहा है तो एग्जाम भी आप में आपका एग्जाम में आपका नंबर नहीं आएगा। ये आपको समझना पड़ेगा। ये मैं आपको डरा नहीं रहा हूँ, मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ सो that अगर आप अभी भी सिंसियर नहीं हो तो आप सिंसियर हो जाओ। या तो एग्जाम नहीं निकलेगा या फिर आप समझ लो कि आप क्या लूज़ करोगे। कहीं ऐसा नहीं हो सकता कि लाइक आप बारह घंटे की जॉब भी कर लो और आप साथ में दो घंटे पढ़ो और आपका एग्जाम भी निकल जाए। या तो फिर आपने पहले पढ़ाई की होती है, लाइक आप छः महीने एक साल से दो साल से या पिछले तीन महीनों से रोज आठ घंटे छः घंटे आठ घंटे छः घंटे कंसिस्टेंटली पढ़ रहे होते, आपने ब्रेक ना दिया होता। अगर ये आपने किया तो घबराने की कोई बात नहीं है। लेकिन अगर आप पिछले तीन महीने चार महीने में भी आपने पढ़ाई नहीं की है और बाद का ये जो समय होता है पंद्रह दिन का, बीस दिन का, पच्चीस दिन का, एक महीने का, जिसमें हर इंसान बैठ करके जो पूरे एक साल से पढ़ाई नहीं कर रहा था वो भी बाद के पंद्रह बीस दिन में, एक महीने में या डेढ़ महीने में सारी चीज़ें साइड लाइन करके सिर्फ अपना फोकस जो है पढ़ाई पर रखता है। महीना डेढ़ महीना वो आठ घंटे दस घंटे मैक्सिमम पढ़ता है। तो आप पहले भी नहीं पढ़े, अभी भी नहीं पढ़ोगे तो फिर कब पढ़ोगे? ऐसा तो नहीं है ना कि 411 सीट है तो आपके लिए सीट बढ़ जाएगी। तो ये आपको समझना है, ये गंभीरता मतलब होनी चाहिए अपने अंदर। क्यों? क्योंकि अगर आपके अंदर ये चीज़ नहीं है तो आप टाइम वेस्ट करोगे ही करोगे। सीट अगर 411 है तो उसी के हिसाब से जितने गुना लोग लिए जाएंगे उतने ही लोगों का सिलेक्शन होगा। बहुत सारे लोग आएंगे आपको ये बोल देंगे कि अरे अरे ये ज्वाइन कर लो, वो ज्वाइन कर लो, ऐसा कर लो, वैसा कर लो, सबको सचिवालय लेके जाऊंगा। अरे कैसे सबको सबके सब सचिवालय आओगे भाई? चार सौ ग्यारह पोस्ट है ना, जो पढ़ेगा, जो उतनी कट ऑफ क्लियर करेगा वो आएगा। इस बात को हमेशा ध्यान रखो। और ये जोश, ये उत्साह, ये जुनून, ये पढ़ने का जो पागलपन है ना, ये तुम्हारे अंदर होना चाहिए। नहीं है तुम्हारे अंदर तो फिर छोड़ दो भाई। जैसे आप सोच रहे हो ना कि आप कर लोगे दो घंटा पढ़ाई करके और ये आपको Prelims निकल जाएगा, ऐसे ही हर सड़क पर घूमने वाला इंसान सोच रहा है जिसने फॉर्म डाला हुआ है कि सिर्फ दो घंटे, ढाई घंटे, तीन घंटे पढ़ के एग्जाम निकल जाएगा। तो आपको इसलिए खुद को पुश करना जरूरी है। अगर आपका कॉम्पिटिटर चार घंटे पढ़ रहा है तो आपको ये देखना पड़ेगा कि आप अगर दो घंटे पढ़ रहे हो तो फिर आप उतना तैयारी कर लो जो आप उसके चार घंटे के बराबर आ जाओ। उससे आगे निकलने की फिर देखो कि आप आगे कैसे निकल सकते हो। तो उस लेवल की जो एनर्जी है वो एग्जाम में आपको पुट करनी ही करनी है। यहाँ पर इतना ज्ञान देने का, इतना लेक्चर देने का जो मतलब है वो सीधा सा ये है कि ये जो पंद्रह दिन बचे हैं इसमें अपने दिमाग को यहाँ से पुश करो। जो समय मिला हुआ है, लाइक पंद्रह दिन कोई कम नहीं होते हैं। जिसने ये सोच लिया कि अरे पंद्रह दिन में क्या होगा, नहीं होगा तो छोड़ दो, पेपर देने भी मत जाओ। मैं तो कह रहा हूँ पेपर देने भी मत जाओ। अगर ये लग रहा है कि पंद्रह दिन में क्या होगा तो फिर छोड़ दो सब कुछ। ऐसे नहीं होता है, हथियार डाले नहीं जाते हैं, हथियार को पैना किया जाता है, उनको शार्प किया जाता है और चलाया जाता है मौके पर। ये युद्ध अब लड़ने की बारी आई है। यहाँ पर पिछले तीन महीने से, चार महीने से, छः महीने से क्या कर रहे थे वो बात अब निकल चुकी है। अब यहाँ पर पंद्रह दिन दिखाई देने चाहिए और ये दिखाई देना चाहिए कि ये ये मेरे सामने जो पड़े हुए हैं ये मेरे दुश्मन हैं, इनको मुझे जीतना है, इनको मुझे हराना है। ये सेंसस है मुझे समझ में नहीं आती है, इनको मुझे रट लूंगा। ये हिस्ट्री की ये ये चीज़ें हैं, इंपॉर्टेंट है। पॉलिटी में यही चीज़ें शर्तियाँ आती हैं, गारंटीड है कि यहाँ से क्वेश्चन आता ही आता है। ये पंचायती राज के ऊपर अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है, उसको रट लो, नहीं समझ में आ रहा है रट लो, रट तो सकते हो ना, ये तो इसमें तो दिमाग भी नहीं लगाना है। और वो एज it is exam में आता है, एकदम डायरेक्ट वो एग्जाम में आएगा। अगर आप उतना नहीं कर पा रहे हो तो फिर आपको एक बार क्रॉस चेक करना पड़ेगा। इसलिए ध्यान दो, पंद्रह दिन है, पंद्रह दिन में कुछ भी कर सकते हो। अगर पहले से पढ़ाई की है डेफिनेटली तुमको रिजल्ट मिलेगा उस चीज़ का। जिसने पढ़ाई नहीं की है उसके लिए कुछ नहीं हो सकता, ऑब्वियसली वो पंद्रह दिन में क्या ही कर लेगा। लेकिन जिसने ढाई तीन महीने से लगातार इंसान लगा हुआ है, मेरे फॉर्चुनेटली जितने लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं वो सब पहले से जुड़े हुए हैं। लाइक मई जून से ही वो सीरियस थे। यूपीपीसीएस का पेपर दो हज़ार तेईस का देने के बाद से वो लग गए थे RO ARO में। Then vacancy काफ़ी लेट आई, लेकिन वो लोग लगे हुए थे, लगे हुए थे तो उनको रिजल्ट मिलेगा, डेफिनेटली मिलेगा। क्यों? क्योंकि उन्होंने दो दो तीन तीन चार चार बार बेसिक सोर्सेज को किया हुआ है। अब प्रोवाइडेड कि वो बेसिक गलती ना करे, तो बेसिक गलती उन्हें करनी नहीं है। उसी के लिए ये इतना लेक्चर आपको दिया जा रहा है, समझाया जा रहा है, पल पल पर समझाया जा रहा है। एक महीने का था तब भी समझाया था, दो महीने रह गए थे तब भी समझाया था, तीन महीने थे तब भी समझाया था, और आज भी आपको पूरा गाइड किया जा रहा है। एक एक चीज़ बताई जा रही है कि कहाँ पर गड्ढा है, कहाँ पर खाई है, कहाँ पर आपका पैर गलती से भी नहीं पड़ना चाहिए। अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप उस गड्ढे में गिरने वाले हो या नहीं गिरने वाले हो, आपको देखना पड़ेगा, क्योंकि आंख नाक कान खोल करके चलना तो आपको पड़ेगा, कदम तो आप ही को लेने हैं इस तरह से। ऐसा नहीं है कि फिर आपकी जगह मैं कदम ले लूँगा। तो ये सब चीज़ें आपको समझाई जा रही हैं इसीलिए कि आप जरा सी भी गलती ना करो। इस टाइम पर ये जो पंद्रह दिन है, इधर उधर कुछ भी चीज़ें, कोई भी चीज़, कहीं पर भी इन्विटेशन है, कुछ भी है, सब छोड़ो, सब छोड़ो, कहीं कोई चीज़ भाग नहीं जाएगी। जो भी इंसान होगा या चीज़ें होंगी वो सब समझ जाएंगे, अनटिल अनलेस कि आप ही की शादी हो, वरना थोड़ा सा अवॉइड करिए। पंद्रह दिन पढ़ लीजिए, उसके बाद में जो आपको मन में अच्छा लगे, जो आपका जहाँ जाने का मन हो, जो जिनके संग आपको बात करनी हो, गैदरिंग हो, सब कर लीजिएगा। लेकिन ये पंद्रह दिन छोड़ दीजिए सिर्फ और सिर्फ अपनी पढ़ाई के लिए, पूरा ध्यान पढ़ाई पर होना चाहिए। इसके बाद आपको ध्यान रखना है कि डेली चार घंटे सिर्फ और सिर्फ रिवीजन करना है। रिवीजन ही ऐसी चीज़ है जो आपको भीड़ से अलग करती है। पिछले छः महीनों से मैं ये चीज़ चिल्लाता चला आ रहा हूँ, जो बच्चा रिवीजन करके यहाँ से जाएगा चार चार घंटे का, साढ़े तीन घंटे का, एक अलग लेवल का कॉन्फिडेंस वहाँ पर एग्जाम के बाहर वो लेकर के जाएगा। ये सच्चाई है। जितने लोगों के वीडियोस आप यूट्यूब पर देखते हो ना कि उन्होंने ऐसा किया, वैसा किया, ये किया, वो किया, सब के सब कॉन्फिडेंस उनका क्यों आया है, क्यों ऐसा है, क्यों उनको ये चीज़ मिल गई, क्यों? क्योंकि उन्होंने रिवाइज किया हुआ था। इस चीज़ की वैल्यू समझो। और रिवीजन के लिए बहुत हार्ड हार्डवर्क के साथ साथ आपको डिसिप्लिन की जरूरत होती है, अनुशासन की जरूरत होती है। डेली तीन घंटे रिवाइज करना भी कोई हल्की चीज़ नहीं है। अभी अगर मैं आपसे रिकॉर्ड मांग लूँ कि पिछले दस दिनों में आप बताओ आपने कितना रिवाइज किया, तो आप बता नहीं पाओगे ढंग से। बहुत कम गिने चुने ऐसे कैंडिडेट्स मिलेंगे जो ये बता पाएंगे कि हाँ भैया ये एक से पच्चीस तक जो ये दिन है, यानी कि एक से जनवरी से पच्चीस जनवरी तक मैंने डेली ढाई घंटे रिविजन किया है। और जिस बच्चे ने ढाई घंटे डेली रिविजन किया होगा, दो घंटे रिविजन भी किया होगा, उसके सामने चीज़ें उसको दिख रही होंगी कि अरे ये तो एक दिन में हो जाएगा, अरे ये तो डेढ़ दिन में हो जाएगा, ये तो मैं चार दिन के अंदर तीनों सब्जेक्ट निपटा दूंगा। ये कॉन्फिडेंस आता है, मेहनत से आता है ये। तो इसलिए अभी भी वक्त है, पंद्रह दिन के अंदर आप छः घंटे पढ़ रहे हो, चार घंटे रिवाइज करो। जो नया पढ़ना था आपने पढ़ लिया। इस छलावा है, ये मोह माया है सब, इसके पीछे मत भागो, ये भी रह गया, वो भी रह गया, ये भी रह गया। ये हाई स्कूल इंटर एग्जाम नहीं है कि यहाँ पर आपको पता है कि सिर्फ इतने चैप्टर हैं यहीं से आएगा। यहाँ पर जीएस बहुत बड़ी है, बहुत विशाल सिलेबस है, इतना विस्तृत है कि आप अभी तीन साल आपको अगर दे दिया जाए ना कि लोग बैठकर तैयारी करो, आप तीन साल बैठे रहोगे, तीन साल के बाद एग्जाम दोगे ना, उसके बाद भी आप यही कहोगे कि अरे यार मेरी अभी ये चीज़ रह गई है, अगर मुझे पंद्रह दिन और मिल जाते, एक महीना और मिल जाता तो मैं ये चीज़ कर लेता, तो मैं पक्का ये चीज़ कर लेती, मेरा हर हालत में हो जाता, एग्जाम बड़ी जल्दी आ गया। और फिर आपको अगर एक महीना दे दिया जाएगा कि चलो अब ठीक है, एक महीना इसमें नहीं हुआ कोई बात नहीं, अब नेक्स्ट आपका एग्जाम छः महीने बाद है तब कर लेना, छः महीने आप फिर बैठे रहोगे, छः महीने बाद फिर यही चीज़ बोलोगे कि अभी मेरा सिलेबस कंप्लीट नहीं हुआ। सिलेबस कभी कंप्लीट नहीं होगा, दिमाग से सिलेबस कंप्लीट करो, आंसर निकालना सीखो कि जो पढ़ा है उसको यूज़ कैसे करना है। बहुत सारे लोग हैं उन्होंने पढ़ाई कर रखी है लेकिन उनको कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है। अरे क्यों कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है? जब पढ़ाई की है तो आंख नाक कान खोल कर की होगी ना, उतना कॉन्फिडेंस क्यों नहीं है? अगर आपने सिंसियरली पढ़ाई की, अगर आपका फोकस वहाँ पर था, अगर आपका कॉन्सेंट्रेशन वहाँ पर था जब आप पढ़ रहे थे, आपका दिमाग इधर उधर नहीं था, तो उस चीज़ का कॉन्फिडेंस आपको मिलेगा। इसके बाद आपको ध्यान देना है कि घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। थोड़ा बहुत प्रेशर हर किसी को होता है, ऐसा नहीं है कि आपका एग्जाम अगर सर पर है और अगर आपको बिल्कुल प्रेशर नहीं है, बिल्कुल स्ट्रेस नहीं हो रहा है, इसका मतलब आपने पढ़ाई नहीं की है, आपने सिर्फ और सिर्फ मस्ती की है। ये बात आपको समझना पड़ेगा। जो व्यक्ति सिंसियर होता है, जिसने अपनी हर चीज़ बॉर्डर पर लगा रखी होती है, कुछ खोने के लिए होता है, प्रॉपर मेहनत से पढ़ाई की होती है, चार चार छः छः घंटे लगा रहता है इंसान डिसिप्लिन के साथ में, इधर उधर बाकी चीज़ों के लिए उसने you know sacrifice किया होता है, तो ऑब्वियसली उसको पेपर के पहले थोड़ा सा एक नर्वसनेस होती है, एंग्जाइटी होती है, प्रेशर बिल्डअप होता है कि अरे यार इस बार मेरा पेपर है, इस बार नहीं हुआ तो क्या होगा, ये छोटी छोटी चीज़ें आती हैं, लेकिन घबराना नहीं होता है, खुद को होल्ड करना होता है। आप एक बड़ी जिम्मेदारी होल्ड करने वाले हो, ऐसा नहीं है कि सचिवालय में बैठोगे तो सिर्फ और सिर्फ चिल्ड वाली जिंदगी हो जिंदगी हो जाएगी जो आपको यूट्यूब पर दिखती है या जो आपको इधर उधर दिखती है।
इन सब चीज़ों से निकलो, समझ नहीं तो वहाँ जाओगे तब समझ में आएगा। बहुत छोटी छोटी जिम्मेदारियाँ होती हैं और बहुत बड़ी बड़ी जिम्मेदारियाँ होती हैं, उनको होल्ड करना पड़ता है। उनको होल्ड करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप उतना मैच्योर हो। तो अगर आप ऐसे एग्जाम से घबरा जाओगे या एग्जाम के पंद्रह दिन पहले अगर आप ये सोचोगे कि अरे मुझसे नहीं हो रहा है, ये नहीं हो रहा है, वो नहीं हो रहा है, ऐसे नहीं चलता। आप ही को करना पड़ेगा और आप कर लोगे। देखो आपके अंदर काबिलियत है, ऐसा नहीं है कि आपके अंदर काबिलियत नहीं है, इट्स जस्ट कि थोड़ा सा एक जो होता है नर्व्स कंट्रोल करना, वो बस एक आना चाहिए और वो विथ टाइम आता है, धीरे धीरे आएगा। एक पेपर खराब करोगे दूसरे पेपर में सीखोगे, दूसरा पेपर खराब करोगे फिर उससे सीखोगे, यही एक प्रोसेस होती है। पहली पहली बार बहुत से लोग होते हैं तो उसमें बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो पहली बार में ही ऐसी चीज़ कर जाते हैं। तो आपको ये समझना पड़ेगा, जितना एनालाइज करोगे, इंट्रोस्पेक्ट करोगे खुद को, उतना उस चीज़ को लेकर के आपके अंदर वो चीज़ बिल्ड होगी। तो घबराना नहीं है बिल्कुल भी, घबराने से कुछ नहीं होता। ये बात आपने सुना होगा ना कि चिंता नहीं चिंतन करना चाहिए, इस बात में बहुत वजन है। कभी इस बारे में सोचो, इधर उधर भागते भागते रहोगे ना तो ये चीज़ नहीं कभी भी होल्ड कर पाओगे। आधा एक घंटा खुद के लिए दो, रेस्ट करो उसमें, और उसमें देखो कि मेरी स्ट्रेंथ क्या है, अपनी स्ट्रेंथ पे खेलो, रादर देन कि ये देख रहे हो कि मेरी वीकनेस ये है, मैंने ये नहीं पढ़ा वो नहीं पढ़ा। अरे भाई ये देखो ना कि तुमने पढ़ा क्या है, ढाई महीनों में, तीन महीनों में, पिछले चार महीनों में पढ़ क्या रहे थे ये तो पता होगा ना। तो ये क्वेश्चन पूछना चाहिए। आप क्या पूछते हो कि मेरा ये तैयार नहीं है, वो तैयार नहीं है, मेरा ये नहीं हुआ, मेरा वो नहीं हुआ, जो है उससे आपने कितना अच्छा किया ये आप क्यों नहीं देखते हो? तो ये आपको देखना है। इसके बाद में टेस्ट की बात आती है कि टेस्ट कब तक दें। टेस्ट इकतीस जनवरी तक आपको टेस्ट देने चाहिए, उसके बाद में टेस्ट नहीं देने चाहिए। चाहो आप अगर आपने पहले से टेस्ट दे लिए हैं, मतलब ठीक ठाक टेस्ट आपने अगर दिए हैं, बेसिक बेसिक गलतियां आपकी नहीं होती हैं, यानी कि अगर आप आप ब्लेंडर नहीं कमिट करते हो तो आप चाहो तो आज से ही टेस्ट देना बंद कर सकते हो। और जितने टेस्ट अभी तक दे लिए हैं, पाँच छः आठ दस पंद्रह, जितने टेस्ट दे लिए हैं उनको रिवाइज करो। अगर आपको लगता है कि नहीं कंफर्टेबल हो आप, आपका एक आपको ग्रोथ देखने को मिल रही है, अपने अंदर इंप्रूवमेंट देख पा रहे हो, सुधार हो रहा है प्रिपरेशन में, तो आप इकतीस जनवरी तक करो, यानी कि जो पाँच दिन बचे हुए हैं सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस तीस इकतीस, इन पाँच दिनों में और टेस्ट दे लो। उसके बाद में जो भी दस दिन आपके पास हैं उसमें पाँच दिन अलग रख लेना टेस्ट सीरीज के लिए कि उन पाँच दिनों में मुझे टेस्ट सीरीज को जो सोल्यूशंस हैं उसके उनको रिवाइज करके अलग रख देना है। फिर ये मत सोचना कि एग्जाम के दो महीने पहले हम एग्जाम हॉल के बारे में बैठे होंगे और वो एक्टिवा खड़ी होगी, उस पर बैठ करके फिर हम रिवाइज करेंगे टेस्ट पेपर के सॉल्यूशन। ये सब काम मत करना। क्या क्या रिवाइज करोगे उसमें करंट अफेयर्स के आपके पास पेजेस भी होंगे, उस, उस समय आपके पास और भी एक दो चीज़ें होंगी, वेरी शॉर्ट नोट्स आपने जो बनाए हैं वो भी होंगे, फिर आप वहाँ पर लेकर के हिस्ट्री के नोट्स भी जाओगे। ये सब चीज़ें पहले पढ़ने की होती हैं। टेस्ट सीरीज के जो भी सोल्यूशन वगैरह हैं पहले से तैयार करके रखो। इसमें ये नहीं होता है कि पचास लगाने हैं, साठ लगाने हैं, सत्तर लगाने हैं, अपने हिसाब से देखो कि आपको क्या सूट करता है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं टेस्ट पेपर को लेकर के बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं, इसलिए ये वाला जो डाउट है ये मैंने आपको बता दिया है। इसके बाद में लास्ट चीज़ आती है कि जो आपका टाइम फ्रेम है, यानी कि जो साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह और आई थिंक साढ़े तीन से साढ़े चार, ये जो एक घंटे का हिंदी का पेपर है। पहली चीज़ ध्यान रखिएगा कि जीएस का पेपर आपका कैसा भी हो, दूसरा पेपर आपको डुबाना नहीं है। पहला पेपर कैसा भी हो आपको नहीं पता, आपको लगेगा आपका पेपर बहुत अच्छा हुआ, हो सकता है कि आपका जब आप निकालने बैठोगे तो आपके बहुत सारे क्वेश्चंस गलत होंगे, क्योंकि पेपर देने के बाद कुछ पता नहीं चलता है एक्चुअल में।
थोड़ा बहुत पता चल लगता है कि हाँ ठीक है पेपर अच्छा हुआ है, वरना पता नहीं लगता है। आधे क्वेश्चंस में डिस्प्यूट होता है, पता नहीं रहता है कि इसका आंसर क्या होगा। आप घर आते हो, रास्ते में अगर आपने दो चार क्वेश्चन मिलाए, फिर आप घर आए, आपको बहुत सारे वीडियोस मिल जाते हैं जिसमें आंसर की दी गई होती है। अब वो उसमें समझो, रेस समझो, जैसे आप घर आए, अब वहाँ पर उस समय जिसने पहले वीडियो निकाल दिया आंसर, तो सबको पता है कि भैया आप देखोगे वीडियो, आप उसमें आंसर की मिलाओगे, तो बस उन्होंने ना क्रॉस चेक किया ना कुछ किया, जल्दी से जल्दी उन्होंने निकाल दिया वीडियो, उनके आगे पचास हज़ार व्यूज़। अब आपने वो वीडियो देखा, आप एकदम डिमोरलाइज हो गए कि अरे मेरे तो पचास में से चालीस ही सही हो रहे हैं, मेरे तो इसमें दस ही सही हो रहे हैं, बीस ही सही हो रहे हैं, तीस ही सही हो रहे हैं, तो ये चीज़ होने लगती है। तो ये सारी चीज़ें नहीं करनी चाहिए। पेपर दे के आओ, बंद करके रख दो। ऑफिशियल आंसर की एक दो दिन में, तीन दिन में जब भी आ जाती है, उससे मिलाओ अपना कि हाँ ठीक है ये है, बाकी थोड़ा रेस्ट करो। तो ये बहुत बेसिक चीज़ें हैं, बहुत ज़्यादा इस चीज़ के पीछे नहीं भागना चाहिए। तो पहला पेपर जब देना तो उसके बाद हिंदी का पेपर गड़बड़ ना करना। दूसरी चीज़ की जो साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह वाला टाइम फ्रेम है उसमें डेली पढ़ाई करो। अब ये जो पंद्रह दिन है ना, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अभी सर्दी हो रही है तो उस वजह से डेली नहीं उठ पा रहे होंगे मॉर्निंग में, लाइक जो आठ साढ़े आठ का टाइम स्लॉट है उस समय आपको एग्जाम हॉल में, एग्जाम हॉल के बाहर होना होगा। लाइक आपका सेंटर जो जहाँ भी पड़ेगा, अभी कुछ दिनों में आपका सेंटर आ जाएगा, तो उसके हिसाब से पहले से माइंड मेकअप कर लेना, प्लान कर लेना कि कितने बजे आप वहाँ पहुँचने वाले हो और आपकी जो मॉर्निंग की लाइक साइकिल है वो कैसी है। और साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह पढ़ना शुरू कर दो। उस इससे आपका क्या होगा ना कि आपकी जो मैक्सिमम परफॉर्मेंस है, जो आपका एकदम पीक परफॉर्मेंस है दिमाग की, वो निकल के आएगी। अगर आपकी साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह सिर्फ और सिर्फ सोने की आदत है, पंद्रह दिन भी आपने अगर यही चीज़ रेप्लिकेट की तो सडनली ग्यारह फरवरी को जा करके आप ये उम्मीद मत रखना बिल्कुल भी कि आप वहाँ पर एकदम से क्वेश्चन देखोगे, अच्छे से आप क्वेश्चन रीड कर लोगे, कॉम्प्रीहेंड करने के बाद में अच्छे से उसका आंसर आप निकाल ले जाओगे और आप सही सही मार के आ जाओगे और कट ऑफ निकाल लोगे। बहुत छोटी चीज़ है, लेकिन जिस दिन इस चीज़ से हर्ट होगे ना उस दिन पता लगेगा कि ये चीज़ कितनी मैटर करती है। स्पेशली ये जो सीजन है, गर्मी का सीजन चल रहा होता है, कोई फर्क नहीं पड़ता है। आप अगर दस दिन से रात में भी पढ़ रहे हो या आप सुबह नहीं भी जग रहे हो, थोड़ा बहुत मैनेज हो जाता है। सर्दियों में स्पेशली आलस रहता है। तो आपको ये देखना है कि जैसे ही आपका सेंटर एंटर आ जाए, अपना देख लेना, माइंड मेकअप कर लेना कि साढ़े आठ से पौने नौ के बीच में आपको सेंटर पर टाइमली पहुंच जाना है, बहुत ज़्यादा रश नहीं करना है और ध्यान रखना है कि साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह के बीच में अगले पंद्रह दिन तक आप दम लगा करके पढ़ो। इसके अलावा जो भी चीज़ें हैं टेलीग्राम पर अनुज चतुर्वेदी यूपीपीएससी है, मैं शेयर शेयर करता रहता हूँ, करंट अफेयर्स के वीडियोस वगैरह शेयर कर रहा हूँ। आपको आपको अपनी विल चाहिए, मेहनत करना चाहोगे, एक दिन दो दिन के अंदर तीन दिन के अंदर सारे वीडियोस निपटा सकते हो। जब मैं नहीं कह रहा हूँ कि अपना जो पढ़ाई का टाइम है उसमें बैठ करके देखो, जो चीज़ आपने पढ़ ली है उसको उस टाइम पर मत करो कि जब आपका सबसे प्रोडक्टिव टाइम है, जैसे मॉर्निंग का या दोपहर का। शाम को या रात में वीडियोस लगाओ जब आप टहल रहे हो, इधर उधर कुछ और चीज़ कर रहे हो, लाइक खाना वाना बना रहे हो, what ever you are doing, जिसमें आपने पहली बार वो चीज़ नहीं करनी है, उस टाइम पर आप वीडियो लगा सकते हो, उसको सुनो, डबल आपका रिवीजन होगा, उससे आपको और ज़्यादा कॉन्फिडेंस आएगा कि आपने चीज़ों को बार बार अच्छे से कर रखा है। और जो मॉर्निंग की स्लॉट है, दोपहर की स्लॉट है, या जो आपका मेन टाइम है, उसमें अपनी उन चीज़ों पर काम करो जो आपको लगता है कि ये भी रह गई हैं। लाइक कुछ कुछ चीज़ें ऐसी होंगी जो आपने पढ़ी हैं लेकिन आपको लगता है कि ये भी रह गई है, ये एग्जाम में आ भी सकती है और मैंने नहीं की है, तो this is the very high time. और पीवाईक्यू को मत भूलना, पीवाईक्यू को भूलोगे तो यूपीपीएससी तुम्हें भूल जाएगा। ये बात मैं आज बता रहा हूँ, ग्यारह फरवरी को पेपर होगा, बैठ करके मिलवाऊंगा, उसमें खुद देख लेना।
और हर किसी भी सब्जेक्ट को एक लेवल से ज़्यादा वरीयता मत दो। History, geography, polity, economy, science, environment, current affairs, सबको समान रूप से पढ़ो। समान रूप से पढ़ने का मतलब कि जिसमें से जितने क्वेश्चंस आते हैं या आने की संभावना है उतना ही पढ़ो। ऐसा मत करना कि सेंसस से चार क्वेश्चन आ रहे हैं अब उसके लिए आप पाँच दिन से पढ़ रहे हो, या फिर अगर एनवायरनमेंट एनवायरनमेंट से दस क्वेश्चन आते हैं और दस में से सात आठ क्वेश्चन ऐसे आते हैं जो पता होता है कि यही आएंगे, उसके बाद भी आप वो वो चीज़ें पढ़ रहे हो जो आपको पता है कि ये एग्जाम में आने वाली नहीं है, फिर भी आप उसमें लगे हुए हो जस्ट because कि आपको अच्छा लग रहा है, आप स्विच नहीं कर पा रहे हो। ये सब मत करना। बाकी पहली बार अगर यूट्यूब पर वीडियो देख रहे हो, चाहो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। RO ARO के साथ में अभी मैं यूपी पीसीएस के लिए भी काफ़ी चीज़ें शेयर करने वाला हूँ। डेफिनेटली उसमें आपको एक अलग लेवल की हेल्प मिलेगी, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो RO ARO के लिए साथ में तैयारी करने के बाद जितने भी उन्होंने ये RO ARO के लिए जो भी बैचेस वगैरह थे उनमें जब तैयारी की है तो उनको अब आइडिया लग गया है कि किस तरह से कैसे चीज़ें करनी होती हैं। तो उनके अंदर एक अलग लेवल का जोश है, एक जुनून है, एक उत्साह है। क्यों? क्योंकि वो चीज़ों को समझ पाए हैं, बेटर वे में रिटेन कर पाए हैं, उनको तरीका पता लगा है कि एक्चुअल में पढ़ाई करते कैसे है, कैसे रिटर्न मिलता है। अभी तक पढ़ तो रहे थे बट उनको एक गाइडेंस नहीं था सही, अब उनके सामने वो प्रॉब्लम नहीं है। तो अभी आपके सामने हार मानने का वक्त नहीं है। छब्बीस जनवरी ये प्रतिज्ञा लो कि इसको यहाँ से आपको बढ़िया करना है। और यूपी पीसीएस का पेपर बहुत ज़्यादा टाइम उसमें भी नहीं है, आपको पता है RO ARO का पेपर देकर के आओगे, हंसने रोने का भी समय नहीं है। पेपर अच्छा हो जाएगा तो बहुत ज़्यादा खुशियाँ नहीं मना सकते, पेपर खराब हो जाएगा तो बहुत ज़्यादा दुख नहीं मना सकते। आपको तुरंत यूपी पीसीएस दो हज़ार चौबीस के लिए लगना पड़ेगा। तो इसलिए लगातार पढ़ते रहो, पढ़ाई बेकार नहीं जानी है, ये आपको ध्यान रखना है। Thank you so much.